गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स ऑफ क्लास फिफ्थ आज हम एक्सरसाइज फॉर पॉइंट हुगा, कॉशन नमबर टू सॉल करेंगे फ्राइडे को हमने कॉशन नमबर बस्त सॉल किया था आज हम इसके आगे सॉल करेंगे, देखी क्या है इसका कॉशन नमबर टू वाट बुड वाट सुड भी सब्ट्रेक्टेट फ्रॉम दा फॉलॉविंग नमबर टू मेंग देम आज एक्जैकली डिविजबल वाइद्र नमबर एज सौन आगरेश्टें कर दें कि जो आए गा होगा ऋगे लिखे हुए नमबर से य से यह क्या मैनस कर दें करतें कि यह ज़तीbuild ही से गनल्माब यह Тогда क्या को डिवाइट करेंगे तो देखी यह देखी ध्यान से 55,449 को हमने डिवाइट किया है 13 से करने पर यह इसका कॉसेंट आया 4265 और रिमेंडर जो आ रहा है वह आ रहा है फूर अगर यह रिमेंडर जो फूर आ रहा है इस नमबर से सब्ट्रेक कर दें तो जो हमारा नमबर आएगा वह नमबर 13 से डिविजबल होगा तो यहां हमने इसी को लिखा हुआ है इस नमबर से हम सब्ट्रेक कर दें इस नमबर जो आएगा वह थर्टीन से डिविजबल होगा तो यहां पर लिखा हुआ हमने 55,449-4 आज आएगा आपका 55,445 ओके देखा हमने मने मैनस किया और आप इसको चेक कर सकते हैं यह नमबर आपका 13 से exactly divisible होगा Hence Therefore the required number is 4 तो जो हमारा required number है जिसे हमें subtract करना है वो कितना है? वो 4 है चलिए एक और example हम लेते हैं और एक और example हम इसको understand करते हैं कि किस तरीके से होगे तो इसका question number D हमने solve कर रहे है यह है 22,5386 हमें यह चेक करना है यह 21 से divisible है और remainder कितना आएगा वो चेक करेंगे तो पहले हम करेंगे divide करेंगे तो divide करने पर हमने यहाँ पर देखी divide किया और divide करने पर आया 9780 और remainder जो निकल के आया वो निकल के आया 6 के निकल के आया? इसका remainder 6 निकल के आया तो यहां पर लिखेंगे इफ भी सब्ट्रेक्ट जिए से पिछले वाली राष्ट वाली कुश्चन में हमने लिखीते लेंगे इफ भी सब्ट्रेक्ट दा रिमाइंडर फ्रॉम दा नंबर इट बुड बिकम एक्जैक्टी डिवेजबल वाई 21 के वह यहां चेंज कर दिया हम लिए हम चेक एक रेंटीवन से तो हमांगे यहां फैसिश हम्क्या करेंगे टू लेग फावजाएटी शिक्स में सिक्स को माइनस करेंगे तो यहां जागा टू लेग फावजाएंड त्रीहंड़ेटीघ्यु तो यह नंबर आप इससे चेक कर सकते यह नंबर आपका कर रहे हैं वह हमारा क्या होगा आंसर होगा ठीक है तो आज के लिए मैंने दो questions solve कराएं इसके अंदर और भी बहुत सारे questions है और भी questions है अगर आपके पास book होगी तो वहां से आप solve करेंगे और book होग उनी भी चाहिए सब के पास और वहां से आप इन questions को solve कीजिए बाकी questions हम कल कर आएंगे आज के लिए वसे तना है